ग्यारह हजार आठ सौ चालीस रुपए के अंदर आप घूम करके आएंगे सिक्स नाइट सेवन डेज के लिए Leh Ladakh. हाँ दोस्तों, Leh Ladakh सुनते ही हमारे दिमाग में एकदम बिजली सी कौंध जाती है। मैं खुद कई बार अपनी लाइफ में चाहता हूं Leh Ladakh घूम करके आऊं, लेकिन सबसे पहले मैं आपको घुमाना चाहता हूं। इस साल तो मैं खुद जा रहा हूं, लेकिन साथ में आपको भी ले जाना चाहता हूं। ग्यारह हजार आठ सौ चालीस रुपए में कैसे इस पैकेज को बुक कर सकते हैं, जानकारी हासिल करने के लिए वीडियो के लास्ट तक बने रहो और अपने पूरे ग्रुप के साथ Leh Ladakh होकर के आओ। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। उससे पहले अगर आपने YTBHARAT चैनल को तो सब्सक्राइब नहीं किया है और उसी तरह के बहुत ही बहुत ही बेस्ट डील अगर बुक करना चाहते हो पूरे इंडिया की और अब्रॉड की भी, तो बस क्या करना है, जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। नीचे देखिए रेड रंग का सब्सक्राइब बटन आ रहा है, जाके क्लिक करो, बेल आइकन को दबाओ, को सेलेक्ट करो ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। पिछले 400 से ज्यादा ट्रैवल वीडियोस को देखने के लिए YTBHARAT को जाकर के सर्च कर लो। आइए देर नहीं करते हैं, चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन में और आपको बताते हैं Leh Ladakh का सिक्स नाइट सेवन डेज का ग्यारह हजार आठ सौ चालीस का ये पैकेज। चलिए दोस्तों आइए। तो फ्रेंड्स मैं आ गया हूं लैपटॉप की स्क्रीन में और आपको इस पैकेज को बताते हुए मैं अपने आप को इतना एक्सट्रीम एक्साइटेड फील कर रहा हूं। Leh Ladakh वो भी ग्यारह हजार आठ सौ चालीस रुपए में। औसम है यारों। इस पैकेज को आप हंड्रेड परसेंट बुक करवाना, सिक्स नाइट सेवन डेज का ये पैकेज होने वाला है जिसमें सिक्स ब्रेकफास्ट सिक्स डिनर इंक्लूडेड है। आइए आपको इसकी डिटेल्ड आइटनरी बताना स्टार्ट करते हैं, लेकिन हमेशा याद रखिए इस पैकेज को बुक करवाने के लिए आपको वीडियो के टाइटल में मैंने ट्रैवल कंपनी का नंबर दे दिया है। अगर ये आपको बेस्ट लगता हो, आपके अकॉर्डिंग लगता हो, सूट करता हो, इस पैकेज को बुक करवाना पूरे ग्रुप के साथ और हो करके आना अपने सपनों की इस डेस्टिनेशन पे Leh और Ladakh दो हज़ार इक्कीस में। मैं तो जा ही रहा हूं, मेरे साथ आप भी चलिए। Day 1 पर हम लोग चलेंगे। Arrive करिए Leh पहुंचिए बाय एयर तीन हज़ार पांच सौ पांच मीटर की ऊंचाई पर, ग्यारह हजार पांच सौ सैंसठ फीट की ऊंचाई पर आपको Leh मिलता है। Arrive Kushok Bakula airport Leh पैंतीस सौ metre above sea level transfer. इसके बाद आपको मिलेगा होटल में ट्रांसफर किया जाएगा। Breakfast करिए होटल में before nine thirty A M. Half day at rest for acclimatization के लिए हाफ डे आपको मिलेगा। आफ्टर लंच के लिए ड्राइव करिए, लंच के बाद विजिट करिए शांति स्तूपा, Leh पैलेस और later on evening walk around करिए लोकल मार्केट में और ओवरनाइट स्टे करिए इस Leh के होटल में। और एक्लेमेटाइजेशन तो यार होना बहुत जरूरी है। जो आपकी आगे की जर्नी होगी ना, वो एक्चुअली में एक्सट्रीम कंडीशंस में होती है और आपकी जो बॉडी होती है वो हम जैसे शहरों के धूल धक्कड़ पॉल्यूशन में रह करके वहां के लायक नहीं होती है। तो वहां के लायक, वहां के इक्विवेलेंट, वहां के वेदर में फिट होने के लिए आपको एक्लेमेटाइजेशन की रिक्वायरमेंट होती है। नेक्स्ट डे की बात कर लेते हैं। डे टू पर ड्राइव आपको करने को मिलेगा Sham Valley एंड एलिची।
70 किलोमीटर है। After breakfast drive to visit thousand year old Alchi monastery, the only Gompa in Ladakh region on flat ground. Therefore proceed to Likri monastery, visit the splendid 3-story Dharma Vili Wheel Gompa. Here you will awestruck with the sight of massive Buddha statues Indus and Zanskar river Sangam आपको देखने को मिलेगा, जहां पर झंस्कार और इंदस रिवर दोनों का मिलन होता है ना, वो आपको देखने को मिलेगा। Drive along with Indus river visiting करेंगे आप Patthar Sahib Gurdwara and magnetic hill where the cars defy gravity, Bosgo palace hiking only and further on to Leh half of fame which has a museum of car Kargil war memorial. Overnight stay करिए उसके बाद होटल के अंदर। अब बात कर लेते हैं दोस्तों हम डे थ्री के बारे में। इस दिन आप Leh से nubra valley जाएंगे वाया खारदुंगला होते हुए, जो 120 किलोमीटर है Leh से। Breakfast करिए, embark on your drive towards Nubra valley via Khardungla pass, highest motorable road है पूरे विश्व के अंदर, पूरे वर्ल्ड में। 18,380 की फीट की ऊंचाई पर। Arrive at Hunder by afternoon आप पहुंच जाएंगे। रेस्ट करिए, of the day is free to explore Dixit Hunder villages over the night आप कैंप में बिताएंगे। अब बात कर लेते हैं डे फोर की। नुब्रा से Disket monastery और Pangong वाया श्योक होते हुए 160 किलोमीटर के इस दिन आपकी जर्नी होने वाली है। Mark this day as the highlight of your fabulous trip as you visit the Dixit monastery and the Pangong TSO. Enjoy breakfast करिए under a clear sky on the river bank and travel to Diskit monastery in the town of the same name. इसी नाम पर इस शहर का नाम पड़ा है आपको Pangong टीएसओ लेक, जो पूरे वर्ल्ड में फेमस है। आपने इसका नाम सुना होगा, थ्री इडियट्स में भी आपने इसे देखा होगा। इस दिन ये विजिट करने को मिलेगा। As you're near the town you can view the huge 106 feet की ऊंचाई पे Maitreya Buddha atop a hill. You stay at the camp site में आप स्टे करेंगे पूरी रात under star spangled sky, overnight at camps in Pangong TSO lake झील के किनारे पे आपकी रात बीतेगी। चारों तरफ चांदनी रात होगी, सितारे एकदम टिमटिमा क्लियर दिख रहा होगा और इस नदी के बैंक पर आपका इस समय आपकी रात पूरी जिंदगी आपको याद रहेगी। दोस्तों अब बात कर लेते हैं डे फाइव की। Pangong से Leh इस दिन आप निकलेंगे, मॉर्निंग विजिट करिए lake at the sunrise and drive back to Leh. Evening free होगी शॉपिंग के लिए, ओवरनाइट आप स्टे करेंगे होटल पर।
अब बात कर लेते हैं दोस्तों डे सिक्स के बारे में। इस दिन इस दिन आपको टूर करने को मिलेगा टूर ऑफ हेमिस का, थिस्की का, Shey monastery, three Idiots school campus, Sindhu Darshan, ये सब चीजें आपको इस दिन घूमने को मिलने वाली हैं। आइए अब बात कर लेते हैं इसकी डिटेल के बारे में। After a leisurely breakfast we drive to visit Hemis monastery के लिए निकलेंगे, जो 45 किलोमीटर है वेस्ट है Leh से। Hemis is the largest and the wealthiest monastery है Ladakh के अंदर। From Hemis you are driven back taking the same route to visit Thiski monastery located on a hillock with a formidable views of the Indus Valley. Thiski is the especially noteworthy for its gigantic seated statue of the Maitreya and is also known as its Dukong Assembly Hall, which houses hundred of rectangular prayer books. ये सब चीजें आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद आप जाएंगे Shey palace, the former summer palace of the king Ladakh के अंदर। थ्री डेज स्कूल कैंपस जाएंगे, सिंधु दर्शन विजिट करेंगे और ओवरनाइट स्टे करेंगे होटल के अंदर। डे सेवन पर मॉर्निंग में ट्रांसफर आपको मिलेगा एयरपोर्ट के लिए, बोर्ड करिए फ्लाइट और वापस अपने डेस्टिनेशन पे निकल जाइए। अब बात कर लेते हैं इस टूर की कॉस्ट की। अगर आप 12 पर्सन के ग्रुप में हैं तो आपको ये टूर केवल पड़ने वाला है ग्यारह हजार आठ सौ चालीस रुपए। और अगर आप 12 पैक्स के अंदर नहीं हैं तब भी आप वीडियो के टाइटल डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर ट्रैवल कंपनी को कॉल करिए और अपने इस टूर को बुक करवा लीजिए जो आपके प्राइस के अकॉर्डिंग पड़ने वाला है। होटल और कैंपस क्या क्या दिए जा रहे हैं Leh के अंदर? The Hermitage, Shumak villa, Yutok guest house या इससे सिमिलर मिलेगा। नुब्रा में sand dune hotel, real Siachen या इससे सिमिलर मिलेगा। Pangong में पी थ्री कैंप या इससे सिमिलर मिलने वाला है। एकोमोडेशन में क्या क्या इंक्लूडेड है उसके बारे में बात कर लेते हैं। एकोमोडेशन ऑन ट्विन या डबल शेयरिंग बेसिस पर होगा एज पर द आइटनरी लिस्टेड जो की गई है। मील्स में होगा breakfast and dinner, all sightseeing and transfer होगा by non AC tempo traveller के थ्रू। ये सब कुछ आपको घुमाया जाएगा। Environmental, wild life and red cross fees included होगी। इनर लाइन परमिट भी होने वाला है। अब बात कर लेते हैं क्या क्या एक्सक्लूडेड होने वाला है, तो उसमें आप इसको पढ़ लीजिए पॉज करके। Any sightseeing excursion that is not mentioned in the itinerary, monument entrance fees, guide, other expenses, an item or personal requirement such as drinks, laundry, any medical evacuation, any expense occur to natural climate, security, unexpected reason, any type of insurance, personal medical travel etcetera, any airfare, ये इस पैकेज में इंक्लूडेड नहीं है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये पैकेज बहुत ही बजट में दिख रहा होगा। और अगर आप एक ग्रुप के अंदर जा रहे हैं तो आपके लिए सबसे चीप एंड बेस्ट ऑप्शन है। और अगर आप ग्रुप में नहीं हैं तब भी जैसे मैंने बताया वीडियो के टाइटल में दिए गए नंबर पे कॉल करें और अपने पैकेज को बुक करवा लें। मिलते हैं दोस्तों इसी तरह के बहुत ही अगले इंटरेस्टिंग और informative cheap and best option के साथ किसी इंडिया के अदर ट्रैवल डेस्टिनेशन के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।